Hello friends, this is Mayuri Singh और आपका स्वागत है हमारे चैनल lets study India पे। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानने वाले हैं Differential Equation Of Wave Motion के बारे में। तो wave motion क्या था? तो सिंपली wave motion को क्या बोला गया कि wave motion एक तरीके की डिस्टर्बेंस है जो ट्रैवल करती है किसी भी मीडियम में ड्यू टू द पीरियोडिक, कह सकते हैं simple harmonic motion about a fixed point. तो क्या बोला गया कि ये जो डिस्टर्बेंस क्रिएट होती है जब भी वेव्स प्रोड्यूस हुए हैं, वेव प्रोपोगेट हो रहे हैं, तो ये जो डिस्टर्बेंसेस क्रिएट कर हो रही हैं हमारी किसी मीडियम में, वो डिस्टर्बेंसेस क्या करती हैं, हमारी एनर्जी और मोमेंटम को ट्रांसफर करती हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। तो क्या बोला गया सिंपली wave motion के लिए कि ये एक तरह की, की डिस्टर्बेंस है जो कि किसी मीडियम में के थ्रू ट्रैवल करती है, और तब जब किसी भी एक सर्टेन पॉइंट पे हमारा जो पार्टिकल उस मीडियम में प्रेजेंट हो वो सिंपल हार्मोनिक मोशन एग्जीक्यूट कर रहा हो एक फिक्स्ड पोजीशन पे। अब ये जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रही है वो क्या हो रही है, किसी एक वेव में हो रही है, और ये जो डिस्टर्बेंस है वो क्या करती है, ट्रांसफर करती है किसको, एनर्जी को एंड मोमेंटम को। कहां से कहां तक, किसी भी वेव के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। जैसे मान लिया कि ये सर्टेन हमारी कोई वेव है वो प्रोपोगेट कर रही है। अब मान लिया कि इस सर्टेन पॉइंट पे हमने पार्टिकल की कुछ बोल दी कि पार्टिकल यहाँ पे हमारा प्रेजेंट है, इसके पास कुछ सर्टेन एनर्जी है। अब जो है ये जैसे ही वेव प्रोपोगेट करना शुरू होगा तो इस सर्टेन पार्टिकल की एनर्जी जो है वो ट्रांसफर करेगा। कैसे ट्रांसफर करेगा, मान लिया कि अब हमें पार्टिकल की एनर्जी को यहाँ पे देखना है, इस सर्टेन पार्टिकल की एनर्जी को, तो ये जो एनर्जी है वो क्या होगी, यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगी। भाई कैसे, ये जो डिस्टर्बेंसेस क्रिएट हो रहे हैं इस सर्टेन मीडियम में, किसी भी एक मीडियम के अक्रॉस वेव प्रोपोगेट करना शुरू होगी और उस मीडियम में कुछ डिस्टर्बेंसेस क्रिएट हो रहे हैं इन टर्म्स ऑफ एनर्जी, या कह सकते हैं डिस्टर्बेंसेस क्रिएट हो रहे हैं जिसके वजह से ये जो डिस्टर्बेंस है वो यहाँ की एनर्जी को ट्रांसफर कर दे रहा है इस पार्टिकल तक। और इससे क्या होगा कि अब एग्जैक्टली बस ये नहीं है कि एक पार्टिकल यहाँ पे और यहाँ पे है, यहाँ पे बहुत सारे बीच में पार्टिकल होंगे और हर एक पास पास वाले पार्टिकल एक दूसरे से इंटरैक्ट करते जाएंगे और ये सब क्या होंगे, एक ये इस बगल बगल ट्रांसफर करते करते एनर्जी लास्टली इस पॉइंट तक अपनी एनर्जी ट्रांसफर कर देगा। तो बेसिकली जिस तरीके से ये जो मोशंस एग्जीक्यूट करता रहेगा सेम उसी तरीके से ये वाला पार्टिकल भी एग्जीक्यूट करने लगेगा, क्योंकि इसने अपनी उतनी एनर्जी जो है वो ट्रांसफर कर दी है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये होती है कि जब भी डिस्टर्बेंसेस क्रिएट होते हैं या एनर्जी और मोमेंटम ट्रांसफर किया जाता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, उस सर्टेन में क्या देखा जाता है कि मैटर का ट्रांसफर नहीं होता है, हमेशा क्या होती है, ये जो डिस्टर्बेंसेस हैं वही आगे फर्दर ट्रैवल करती हैं, या जो वेव है वही सर्टेन आगे फॉरवर्ड प्रोपोगेट करता रहता है, पर वहां का मैटर जो है वो प्रोपोगेट नहीं करता है। एक एग्जाम्पल हम ये समझ सकते हैं कि अगर मान लेते हैं कि वाटर है हमारे पास और उस वाटर पे हम लोगों ने एक सर्टेन मान लिया कि कॉर्क ले लिया या कोई वुडन पीस सर्टेन ऐसी ले ली, बहुत लाइट सी जो उस पे फ्लोट कर रही है वाटर पे। अब जब वेव्स क्या होंगे, वेव्स वाटर वेव्स जनरेट होंगे, तो वेव को क्या मिल गया, वाटर एक मीडियम मिल गया, और उस मीडियम के अक्रॉस क्या होगा, वेव्स जो है जनरेट होने लगेंगी। तो अब देखा जाएगा जो वुडन पीस उस पर फ्लोट कर रहा है वो जस्ट अप डाउन होता रहेगा, ऐसा नहीं है कि वो विद वेव ट्रैवल करके आगे बढ़ जाएगा। वुडन पीस जो होगा just up and down move करता रहेगा और उसके साथ जो वेव्स हैं वो आगे प्रोपोगेट करती रह जाएंगी। तो इससे देखते हुए क्या बोला गया कि जो मैटर होता है किसी भी पार्टिकल की एनर्जी को ट्रांसफर कर रहा है, बट वो मैटर जो है वो सिंपल हार्मोनिक मोशन एग्जीक्यूट कर देगा, अप एंड डाउन हो रहा है, बट वो मैटर जो है वो ट्रांसफर नहीं होता है, उसकी एनर्जी और उसकी मोमेंटम ही एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रांसफर हो सकती है। और वो कैसे होगी, क्योंकि वेव्स जो हैं वो प्रोपोगेट करके आगे बढ़ते जाते हैं। तो इस तरीके से wave motion को डिफाइन किया गया कि जस्ट wave motion एक डिस्टर्बेंस है जिससे पार्टिकल एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, इंटरैक्ट करते हैं, and by that interaction particles जो हैं अपनी एनर्जी मोमेंटम को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ट्रांसफर करते हैं। और हमें क्या करना है यहाँ पे, इसी wave motion के डिफरेंशियल इक्वेशन के बारे में हमको बताना है। तो क्या देखा गया कि अगर हमारे पास कोई भी एक सर्टेन पार्टिकल है, मान लिया कि एक वेव बना लेते हैं, एक सर्टेन हमने वेव बना दी, मान लिया कि ये उसका सर्टेन टाइम है, यहाँ पे हम डिस्प्लेसमेंट बता रहे हैं, मान लिया कि वाई से हम डिस्प्लेसमेंट को डिनोट कर रहे हैं। तो क्या बोला गया, ये अगर ओरिजिन हो गया और कोई पार्टिकल मान लिया कि यहाँ पे प्रेजेंट है इस सर्टेन पॉइंट पे, तो ये पार्ट पॉइंट हमने ए मान लिया। तो बोला गया कि अब ये देखेंगे कि ओरिजिन से ये पार्टिकल कितनी डिस्टेंस पे है। तो क्या किया, देख लिया सीधे कि ओरिजिन से पार्टिकल मान लिया कि एक्स डिस्टेंस की दूरी पे है। तो बोला गया कि अगर कोई भी पार्टिकल वेव में प्रेजेंट है और वो ओरिजिन से एक्स डिस्टेंस की दूरी पे है, तब इस सर्टेन पार्टिकल का जो इक्वेशन ऑफ मोशन होगा किसी भी सर्टेन इंस्टेंट टाइम टी पे, वो गिवन होगा एज, तो equation of motion of a particle at a distance x from origin is given by, क्या हो जाएगा, y जो है हमारी डिस्प्लेसमेंट है, y is equals to a sin 2 pi upon lambda vt minus x के बराबर। तो क्या बोला गया कि ये जो सर्टेन इक्वेशन ऑफ मोशन है वो जो है हमारी पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को बताएगा, दैट इज बताएगा कि पार्टिकल जो है हमारा सर्टेन किस तरीके से वेरिएशन में है, या equation of motion of particle y, that is इस पार्टिकल को बोला गया कि अगर ये पार्टिकल ओरिजिन से हमारी एक्स डिस्टेंस की दूरी पे है तो उस सर्टेन केस में जो इक्वेशन ऑफ मोशन दिया जाएगा इस पार्टिकल के लिए वो गिवन होगा as y is equals to a sine two pi upon lambda in bracket v t minus x, जहां पे y जो है क्या हो रहा है, y अब एक मोशन एग्जीक्यूट कर रहा होगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन एग्जीक्यूट कर रहा होगा इस सर्टेन पॉइंट पे। तो y क्या बोला गया कि y जो है डिस्प्लेसमेंट बता रहा है कि कितना पार्टिकल डिस्प्लेस हुआ है अपनी मीन पोजीशन से। A जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, एम्पलीट्यूड ऑफ दिस मोशन हो जाएगा, दिस वेव हो जाएगा। और v जो है वो वेव की वेलोसिटी है, ध्यान देना है, v जो है वो वेव की वेलोसिटी है और x जो है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन है, डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन है, ठीक है। और a जो है वो एम्पलीट्यूड ऑफ वेव है, एम्पलीट्यूड है, एंड y जो हो जाएगी कि पार्टिकल अपने मीन पोजीशन से कितना डिस्प्लेस हुआ है। तो इस तरीके से equation of motion of any particle जो कि ओरिजिन से x डिस्टेंस पे है वो गिवन होता है। अब क्या बोला गया कि हमारे पास पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट तो हमने डिफाइन कर दी है, अगर इस पार्टिकल के, इसी सर्टेन पार्टिकल की वेलोसिटी हमें फाइंड करनी है तो उस सर्टेन केस में हमारी पार्टिकल की वेलोसिटी कैसे फाइंड होगी हमें ये देखना है। तो अब क्या करना होगा, तो लिख लेते हैं कि y जो है वो क्या है, a sin 2 pi upon lambda v t minus x. अब हमें क्या करना है, वेलोसिटी निकालना है पार्टिकल का। तो velocity of the particle, velocity of the particle is given by, क्या कर देंगे सिंपली, अगर हमारे पास डिस्प्लेसमेंट गिवन है तो डिस्प्लेसमेंट को विद रिस्पेक्ट टू टी हम डिफरेंशिएट कर देंगे। तो क्या किया, मान लिया कि u जो है हमारी पार्टिकल की वेलोसिटी है, तो u अगर हमारी पार्टिकल की वेलोसिटी है that is dy by D T हो गया। अब ये dy by D T हो गया तो बराबर क्या हो गया, इसको विद रिस्पेक्ट टू टी हम इस सर्टेन वैल्यू को जो हमारा मान लेते हैं कि इक्वेशन 1 है इसको with respect to t differentiate कर देंगे। तो डिफरेंशिएट किया तो क्या मिला, ये a साइन का क्या हो जाएगा cos 2 pi upon lambda V T minus x, and यहां से क्या मिल जाएगा, with respect to t differentiate कर रहे हैं तो 2 pi v upon lambda. That is जो वेव की पार्टिकल की वेलोसिटी हमें निकल के मिलेगी वो क्या हो जाएगी, a 2 pi v upon lambda cos 2 pi upon lambda v t minus x. तो ये जो हो गई हमारी पार्टिकल की वेलोसिटी हो गई, ठीक है। अब क्या करना है, अगर वेलोसिटी तो हमें मिल गई पार्टिकल की, ये मान लिया कि इक्वेशन 2 हो गया। नेक्स्ट अगर हमें इसी पार्टिकल की एक्सेलरेशन को फाइंड आउट करना है तो वहां पे हम क्या देख सकते हैं कि फिर से हम वेलोसिटी को अगर with respect to t differentiate कर देंगे तो हमें पार्टिकल की वेलोसिटी मिल जाएगी। तो क्या किया, पार्टिकल की वेलोसिटी को with respect to t differentiate करेंगे तो हमें एक्सेलरेशन ऑफ द पार्टिकल मिल जाएगा। तो क्या देखा, d u by d t किया, या कह सकते हैं d two y upon d t two किया, तो ये हमें क्या बता देगा, एक्सेलरेशन बता देगा पार्टिकल का, एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल बता देगा। तो एक्सेलरेशन ऑफ पार्टिकल हमें क्या मिलेगा, a two pi v upon lambda, cos का माइनस साइन, तो ये minus sine two pi upon lambda v t minus x, और यहां से फिर से एक और क्या मिल जाएगा, two pi v upon lambda. तो ये क्या देखने को मिला कि जो एक्सेलरेशन मिल रहा है, वेलोसिटी तो ये मिल गई, अब जो एक्सेलरेशन मिल रहा है पार्टिकल का, मान लिया कि हमने इसको स्मॉल एफ से डिनोट कर दिया एक्सेलरेशन को, तो एक्सेलरेशन ऑफ द पार्टिकल हमें मिला माइनस ए फोर, ये मल्टीप्लाई जगह तो four pi square v square upon lambda square sine two pi upon lambda v t minus x के बराबर। तो पार्टिकल की वेलोसिटी भी देख ली और पार्टिकल का एक्सेलरेशन भी देख लिया। तो पार्टिकल की वेलोसिटी ये हो गई और ये एक्सेलरेशन हो गया, मान लिया इक्वेशन नंबर 3 से डिनोट कर दिया। तो अब यहां से क्या देख सकते हैं कि हमने जो डिस्प्लेसमेंट गिवन था या पार्टिकल का जो इक्वेशन ऑफ मोशन गिवन था उससे हमने पार्टिकल की वेलोसिटी निकाल दी और पार्टिकल का एक्सेलरेशन निकाल दिया। तब जब हमने इनको with respect to t differentiate किया है, और यहाँ पे ध्यान ये देना होगा कि जो x है हम उसको एज अ कांस्टेंट ट्रीट कर रहे हैं, उस सर्टेन केस में हम लोगों ने पार्टिकल की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन को फाइंड आउट किया है। अब नेक्स्ट क्या बोला गया कि ये तो अभी तक हमने, आ, जो भी हमारा डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन था, इक्वेशन ऑफ मोशन था, उसको with respect to t differentiate किया है। अब अगर इसी इक्वेशन 1 को हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स एक बार डिफरेंशिएट कर दें तो ये हमें स्ट्रेन की वैल्यू दे देगा। तो हम स्ट्रेन कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं इस सर्टेन केस में, तो जब स्ट्रेन हमें फाइंड करना है तो हम इस सर्टेन इक्वेशन 1 को विद रिस्पेक्ट टू एक्स जो है डिफरेंशिएट कर देंगे तो हमें स्ट्रेन मिल जाएगा विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो क्या देखा गया कि y जो है हमारा क्या है, a sine 2 pi upon lambda v t minus x. अब अगर हमें पार्टिकल को क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x, तो differentiating with respect to x we get strain. तो स्ट्रेन किस तरीके से हमें मिलेगा, strain is equals to d y by d x is equals to क्या हो जाएगा, a cos 2 pi upon lambda v t minus x, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus 2 pi upon lambda. क्या हो गया, a cos 2 pi upon lambda, sine का क्या हो गया, cos 2 pi upon lambda v t minus x, और x के लिए क्या होगा, 2 पाई अपॉन लेमडा इससे मल्टीप्लाई होगा तो minus 2 pi x upon lambda है, तो with respect to x differentiate कर देना है तो minus 2 pi upon lambda हो जाएगा। That is यहां से क्या देखा कि जो dy by D x की वैल्यू होगी वो किसके बराबर हो जाएगी, minus a 2 pi upon lambda cos 2 pi upon lambda v t minus x के बराबर हो जाएगा। तो ये तो हो गया, मान लिया कि इसके पहले इक्वेशन नंबर 2 तक किया हुआ था, अब ये जो हमको मिल गया वो इक्वेशन नंबर 3 मिल गया। अब क्या करेंगे हम, फिर से क्या करेंगे, इस सर्टेन इक्वेशन 3 को एक और बार with respect to x differentiate कर देंगे तो हमें rate of change of strain मिल जाएगा। तो क्या देखेंगे, differentiating again with respect to x this equation 3, तो हमें क्या मिल जाएगा, d two y upon d x square. एक और बार डिफ्रेंशिएट किया तो ये क्या हो जाएगा, फिर से हमें मिलेगा कॉस का साइन हो जाएगा तो माइनस ए, कॉस का माइनस साइन तो plus a 2 pi upon lambda sine 2 pi upon lambda v t minus x, और फिर से एक वैल्यू क्या मिल जाएगी, minus 2 pi upon lambda. तो यहां से क्या देखा, ये जो d two y upon d x two है, d two y upon d x two है, वो हमें क्या मिला, ए, ए और minus a 2 pi upon lambda whole square, that is 4 pi square upon lambda square sine 2 pi upon lambda v t minus x के बराबर। और ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर 4। तो इतनी वैल्यूज जो है हमने फाइंड आउट कर ली। इक्वेशन 3, ये इक्वेशन 4 हो जाएगा एंड ये इक्वेशन 5 हो जाएगा। तो क्या देखा हम लोगों ने, अपने पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को लिया था, जब पार्टिकल ओरिजिन से x distance की दूरी पे था तो वहां से हमने पार्टिकल को x को कांस्टेंट रख के with respect to t differentiate किया तो पार्टिकल की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन मिल गए। फिर क्या किया, स्ट्रेन और rate of change of strain निकाला by differentiating equation 1 with respect to x once and twice, तो हमें क्या मिल गया, इक्वेशन 4 एंड 5 मिल गया। अब क्या करेंगे हम कि जो इक्वेशन हमारा टू मिला है, that is जो हमारी वेव की वेलोसिटी मिली है इक्वेशन टू से जिसे हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उसे हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे इक्वेशन फोर से। That is हम dy by dt and dy by dx को कंपेयर करने जा रहे हैं। तो आफ्टर कंपेयरिंग देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो इसको कंपेयर करना है हमें, तो क्या देखा कि जो dy by dx है ये क्या है, जो dy by dx हमें मिल रहा है, तो dy by dt की अगर बात करें तो dy by dt हमारा गिवन है, y की अगर y लिख लें यहाँ पे, सारी वैल्यूज को अगर एक साथ लिख दें तो y क्या है, a sin two pi upon lambda v t minus x. तो यहां से हमें dy by dt क्या मिला था, dy dt मिला था हमें a two pi upon lambda, two pi v upon lambda cos two pi lambda v t minus x के बराबर मिला था। और जब इसी को dy by D x निकाला था तो मिला था minus a two pi upon lambda cos two pi upon lambda v t minus x. और हमें क्या करना है, इन्हीं दोनों इक्वेशन जो कि हमें इक्वेशन टू एंड इक्वेशन फोर मिला है, इन्हीं को इक्वेट करना है। तो हम इक्वेट कैसे कर सकते हैं, अब ये जो dy by dt है वो हमारी क्या है, वेव की वेलोसिटी, पार्टिकल की वेलोसिटी थी जिसको हमने u से रिप्रेजेंट किया था। तो dy by dt बराबर क्या लिख सकते हैं, dy by dt is equals to हमें क्या मिल रहा है, a two pi upon lambda cos two pi upon lambda v t minus x, इतने के बराबर मिल रहा है। ये जो इतनी सर्टेन वैल्यू है इसको हम क्या लिख सकते हैं, dy by dx, और basically dy by dx के जगह minus dy by dx ही लिख सकते हैं अगर हमें a two pi upon lambda cos two pi upon lambda v t minus x substitute करना है। तो ये सर्टेन वैल्यू क्या हो गई, minus dy by dx के बराबर, और यहाँ पे क्या बचा है, v, तो माइनस v इंटू हम क्या लिख सकते हैं, dy by dx। तो ये हमें क्या मिला, कब मिला, जब हमने कंपेयर किया किसको, upon comparing equation two and four हमें क्या मिला, dy by dt is equals to minus v into dy by dx। ये हमें एक रिलेशन मिल गया। अब क्या देखा गया, जो dy by dt है वो क्या है, वो हमारी पार्टिकल की वेलोसिटी है। तो पार्टिकल वेलोसिटी, एक रिलेशन हमें क्या मिल जाएगा, particle velocity is equals to क्या मिला, माइनस v क्या था, वेव की वेलोसिटी थी। सबसे पहले देखा था हमने कि जो v था हमारा वेव की वेलोसिटी थी, तो v क्या है, वेव की वेलोसिटी, तो minus of wave velocity into what, dy by dx क्या बता रहा है, स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट कर्व हमें बता रहा है। dy by dx हमेशा स्लोप बताता है। यहाँ पे हमने क्या बनाया हुआ है, अगर कर्व की बात करें तो ये क्या बताया है, डिस्प्लेसमेंट को ड्रॉ कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो इसलिए क्या बोला गया, स्लोप ऑफ डिस्प्लेसमेंट कर्व। तो यहाँ से क्या देखा कि ये जो dy by dx है वो क्या बताता है, स्लोप बताता है, और यहाँ पे क्या है, slope of displacement curve,
ये सर पूछ रहा है, हाँ, लेकिन एप्लीकेशन है।
displacement curve.
लेकिन लगाना है उसी का क्वेश्चन।
तो क्या देखा कि particle velocity is equals to हमें क्या मिली, जब हम लोगों ने इक्वेशन 2 और 4 को कंपेयर किया तो particle velocity is equals to minus of wave velocity into slope of displacement curve के बराबर मिली। तो ये एक रिलेशन हमें मिला, that is particle velocity is equals to minus of wave velocity into slope of displacement curve. ये कब मिला, जब हमने पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को एक बार with respect to t differentiate किया था और एक बार with respect to x differentiate किया था। That is particle की वेलोसिटी को हमने स्ट्रेन से जब कंपेयर किया तो हमें ये सर्टेन रिलेशन देखने को मिला। अब क्या है, एक और हमारे पास रिलेशन बचा हुआ है, that is particle की एक्सेलरेशन का रिलेशन बचा है एंड जो rate of change of strain का रिलेशन बचा है वो बचा है। तो अब हम क्या करेंगे, अब उन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करेंगे। तो अब क्या मान सकते हैं, अब हम अपने इक्वेशन 3 और 4 को कंपेयर करेंगे। तो इक्वेशन 3 और 4 को कंसिडर किया जाए तो इक्वेशन 3 जो हमारी है,
समझा ही रहा हूँ, समझा रहा हूँ। ये बताओ बड़ा कौन होगा?
ये हमारी इक्वेशन 3 है, यहीं से हम क्या कर सकते हैं, इक्वेशन 5 को अगर लिख दें,
ये रिलेशन तुमको सही होता हुआ नहीं समझ आ रहा था। Two by three times of C S C
ये हमारी पार्टिकल की एक्सेलरेशन है, that is ये क्या बता रहा है हमें, d two y upon d t two बता रहा है। अब हमें क्या करना है, d two y upon d x two हमारा देख लेते हैं क्या मिला है। तो d two y upon d x two हमारा क्या मिला था, minus a four pi square lambda square. तो minus a four pi square lambda square sine square sine sine two pi upon lambda V T minus x के बराबर, ये हमारा इक्वेशन 5 मिला था। तो क्या करना होगा कि अब हमें अपने इक्वेशन 3 और 5 को कंपेयर करना है। तो हम यहां से लिख सकते हैं कि अपॉन कंपेयरिंग इक्वेशन 3 एंड 5, तो क्या हो जाएगा, अपॉन कंपेयरिंग इक्वेशन 3 एंड 5 हमें क्या मिल जाएगा, देख लेते हैं। तो d two y upon d t two is equals to क्या देखा, डी टू वाई में क्या है, minus of a ये माइनस ऑफ दिस मिला है। इक्वेशन 5 की अगर बात करें तो minus A four pi square, minus of A four pi square lambda square sine of this. तो यहाँ से क्या देखा कि जब इसको कंपेयर किया जाएगा तो minus A four pi square lambda square sine two pi upon lambda B T minus x, that is ये कंप्लीट क्वांटिटी जो है हम इसको क्या लिख सकते हैं, D two Y upon D X square के बराबर। और यहाँ पे क्या बचा रह गया, वी स्क्वायर। तो D two Y upon D T two is equals to V square into what, D two Y upon D X two. तो अपॉन कंपेयरिंग इक्वेशन 3 एंड 5 हमें क्या मिला कि जो हमारी एक्सेलरेशन है वो इज इक्वल्स टू क्या है, वेव की वेलोसिटी का स्क्वायर इनटू जो, आ, rate of change of strain के बराबर, that is D two Y upon D T two is equals to V square upon V square into D two Y upon, D X two. और ये जो सर्टेन वैल्यू हमें मिली है, ये जो सर्टेन इक्वेशन मिली है, यही है हमारी क्या, this is the differential equation, differential equation of wave motion. और यही जो था हमें फाइंड आउट करना था। तो क्या देखा हम लोगों ने कि किस तरीके से हमने Differential Equation Of Wave Motion को फाइंड किया। तो हमने पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को कंसिडर किया, उसको with respect to T differentiate किया, फिर एक्स डिफरेंशिएट किया, कुछ वैल्यूज को कंपेयर किया, एंड आफ्टर that हमने Differential Equation Of Wave Motion find कर लिया।